नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रभाष। दोस्तों, हमारी रेलवे ने पिछले साल जब अपना रेल बजट घोषित किया था, यानी कि वित्त बजट के साथ जब रेल बजट आया था, तब बताया यह गया था कि वर्ष 2023 के अंत तक देश की जितनी भी रेलवे लाइन्स हैं सभी को इलेक्ट्रीफाइड कर दिया जाएगा और सभी रेल सेक्शन में हमें इलेक्ट्रिक ट्रेनें दौड़ती हुई नजर आएंगी। कल के दिन एक वीडियो भी पब्लिश हुई थी जहां पे हमारे रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव जी ने एक फुटेज दिखाई थी नॉर्थ ईस्ट के मेघालय की, जो कि काफी दूर है मेन इंडिया से। वहां पे भी अब इलेक्ट्रिक इंजन पहुंच चुका है और वहां पे भी अब इलेक्ट्रिक ट्रेनें दौड़ेंगी। लेकिन दोस्तों, बहुत जल्द हमें उत्तर बिहार के दरभंगा, झंझारपुर, सहरसा रेल सेक्शन में इलेक्ट्रिक ट्रेनें दौड़ती हुई नजर आएंगी। और दोस्तों, कल के दिन पहली बार एक इलेक्ट्रिक इंजन दौड़ा भी। दोस्तों, क्या हुआ कल के दिन, अब कैसे यहाँ पे इलेक्ट्रिक ट्रेनें दौड़ेंगी और साथ ही साथ इलेक्ट्रिक ट्रेनों के दौड़ने से क्या फायदा होगा, आज के इस वीडियो में इसी बारे में बात करेंगे। लेकिन दोस्तों, उससे पहले मैं चाहूंगा कि यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और इलेक्ट्रिफिकेशन से आप क्या सोचते हैं, क्या यहाँ पे फायदा होगा या नुकसान, कमेंट करके जरूर बताएं। दोस्तों, हम यहाँ पे बात करें रेल सेक्शन की, तो हमारी रेलवे ने सकरी से लेकर निर्मली तक के रेल सेक्शन में, जो कि तकरीबन 70 किलोमीटर लंबा है, इलेक्ट्रिफिकेशन का जो काम है वो कंप्लीट कर लिया है। और दोस्तों, कल के दिन मुख्य चीफ इंजीनियर जो कि पूर्व मध्य रेलवे के हैं, उन्होंने पूरे के पूरे रेल सेक्शन का दौरा भी किया था। दौरे के दौरान उन्होंने यहाँ पे देखा कि इलेक्ट्रिफिकेशन का काम कैसे हुआ है, क्या यहाँ पे सीआरएस इंसेप्शन हो सकता है या नहीं। और दोस्तों, इसी के साथ साथ जो मीडिया रिपोर्ट्स बता रही हैं कि स्पीड ट्रायल भी किया गया इलेक्ट्रिक इंजन के साथ में, जो कि सक्सेसफुल रहा और अब बहुत जल्द सीआरएस इंसेप्शन किया जाएगा। और सीआरएस होने के साथ ही साथ यहाँ पे जो इलेक्ट्रिक ट्रेनें हैं वो दौड़ती हुई नजर आएंगी। दोस्तों, हम यहाँ पे दूसरे रेल सेक्शन की बात करें, यानी, यानी कि निर्मली से सरायगढ़ होते हुए सहरसा तक की, तो हमारी रेलवे ने निर्मली से लेकर सरायगढ़ तक के रेल सेक्शन में इलेक्ट्रिफिकेशन का काम चालू कर दिया है। तकरीबन चार महीने का टाइम लगेगा, क्योंकि यहाँ पे कोसी पुल पे भी इलेक्ट्रिफिकेशन करना है जो कि काफी मुश्किल है। तीन चार महीने में वो कंप्लीट होगा। और दोस्तों, इस साल के अंत तक यानी कि दिसंबर 2023 तक हमें जो है सहरसा तक का जो रेल सेक्शन है वो इलेक्ट्रीफाइड दिखेगा, जिसके बाद ही इस रेल सेक्शन पे इलेक्ट्रिक ट्रेनें दौड़ती हुई नजर आएंगी। दोस्तों, इस इलेक्ट्रिफिकेशन पे आपकी क्या राय है, कमेंट करके जरूर बताएं। उतना ही मिलेंगे के साथ, जय हिंद, जय भारत।